अस्सलाम वालेकुम, वेलकम आप सभी का इस नए वीडियो में। तो आज ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं JKBOPEE एडमिशंस 2024 के जो है उनका कैलेंडर कब तक आ जाएगा, उसके बारे में हम आज इस वीडियो में बात करेंगे कि JKBOPEE का जो कैलेंडर है वो क्या होता है और उसके साथ साथ ये कैलेंडर कब जारी होगा, क्योंकि ये कैलेंडर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है सभी कैंडिडेट्स के लिए। आगे चल के मैं इसके बारे में डिटेल में आपको समझाने वाला हूँ, ये क्या है, क्या कुछ इसमें मैंशनेड होता है। तो सारा कुछ जानने के लिए इस वीडियो को पूरा एंड तक देख लेना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और उसके साथ साथ टेलीग्राम ग्रुप या व्हाट्सएप ग्रुप दोनों ज्वाइन कर देना, दोनों की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। क्योंकि इस चैनल पे आपको JKBOPEE के सारे एडमिशंस, काउंसलिंग और अदर स्कॉलरशिप वगैरह जो है स्टूडेंट्स के लिए उनकी अपडेट्स हम आपको टाइम पे देते हैं। और खासकर JKBOPEE की अगर मैं बात करूँ तो इसमें आपको हम प्रीवियस ईयर के पेपर्स, स्टडी मटेरियल भी हम फ्री ऑफ कॉस्ट हर दिन दो से तीन दिन के बाद हम आपको एमसीक्यू क्वेश्चंस भी चैप्टर वाइज प्रोवाइड करवा लेते हैं और उसके साथ साथ बुक्स वगैरह भी हम आपको free of cost PDF format में दे देते हैं। इसलिए आप हमें जो है वो टेलीग्राम पर भी फॉलो करना और उसके साथ साथ जो व्हाट्सएप ग्रुप है वहाँ पर भी ज्वाइन हो जाना, क्योंकि वहाँ पे लिंक मिल जाएगी, आप आसानी से फ्री ऑफ कॉस्ट जो भी स्टडी मटेरियल हम आपको प्रोवाइड करवा लें आप उसको आसानी से वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए हम अपने टॉपिक पे आ जाते हैं और जान लेते हैं इस कैलेंडर के बारे में। तो देखिए JKBOPEE का जो कैलेंडर है, जैसे आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, आप लोग जो अभी 2024 में एडमिशन मतलब एंट्रेंस देने वाले हैं, चाहे आप फिर बीएससी नर्सिंग का देने वाले हो, पैरामेडिकल टेक्नोलॉजी का देने वाले हो, या डिप्लोमा का कोई कोर्स है, चाहे ट्वेल्थ बेस हो या टेंथ बेस हो, बी फार्मेसी का एडमिशन अगर आप बोपी के थ्रू करना चाहते हैं जम्मू कश्मीर में, या बीटेक इंजीनियरिंग वगैरह अगर आप जम्मू कश्मीर में करना चाहते हैं, बी फार्म अगर आप जम्मू कश्मीर में करना चाहते हैं, या पीजी एमएससी नर्सिंग वगैरह अगर आप एमएससी टेक्नोलॉजी या बाकी जो पीजी कोर्सेज बोपी के थ्रू होते हैं, अगर उनमें से आप किसी भी कोर्स में 2024 में एडमिशन लेने वाले हो तो ये जो कैलेंडर है ये आप लोगों के लिए काफ़ी क्रूशल होता है। हर साल जब एडमिशन स्टार्ट होती है, एप्लीकेशन फॉर्म लग जाते हैं, तो उस एप्लीकेशन फॉर्म को रिलीज होने से पहले JKBOPEE बाजाबता एक कैलेंडर जारी करती है अपनी वेबसाइट पे, वो लाइव कर देते हैं कैलेंडर को। उस कैलेंडर में आपके जो उस एकेडमिक ईयर यानी कि 2024 की हम बात करें तो उस कैलेंडर में क्या होगा कि 2024 में होने वाले सारे एडमिशन्स के बारे में लिखा होगा, बीएससी नर्सिंग के एडमिशन्स का, बीएससी पैरामेडिकल टेक्नोलॉजी के लिए, बी फार्म, बी टेक, इंजीनियरिंग वगैरह सारा कुछ मेंशन होगा कि इन कोर्सेज के हम कब फॉर्म निकालेंगे, कब इन एप्लीकेशन फॉर्म्स की लास्ट डेट होगी और उसके साथ साथ कब इन कोर्सेज का एंट्रेंस होगा या मेरिट के बेस पे होने वाला है तो वो कब होगा, और आपका जो क्लासेस वगैरह का एडमिशन का प्रोसेस है वो यहाँ पे कब तक स्टार्ट हो जाएगा। ये कैलेंडर आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। एप्लीकेशन फॉर्म आने से पहले ये कैलेंडर आ जाता है। इस कैलेंडर को आने के बाद आप लोगों को आसानी से पता चल जाता है कि हमें इस कोर्स में जो है वो एडमिशन कब तक होंगे, कब तक हमारे फॉर्म आ जाएंगे, कब तक हमें अपना एडमिशन वगैरह करना होगा और एंट्रेंस अगर है तो वो कब तक यहाँ पे हो जाएगा। तो इस कैलेंडर में ही आपको सारा कुछ मेंशन होता है। इस कैलेंडर से आप एक्सपेक्ट आसानी से कर रहे हैं कि हमारा जो एंट्रेंस है वो जून में होगा या जुलाई में होगा। हालांकि जो इसमें डेट्स मेंशनड होते हैं वो दो चार दिन पाँच दिन आगे पीछे भी जाती हैं, एग्जैक्ट वो नहीं, लेकिन एक टेंटेटिव कैलेंडर इसमें आप लोगों का होता है। इसमें आपको सारी डिटेल्स जो है वो बोपी की देखने को मिलेंगी। ठीक, अब इस कैलेंडर की अगर मैं बात करूँ तो ये कैलेंडर जो है ये आपका बहुत ही जल्दी आ जाएगा। मेरे ख्याल से फरवरी के पहले हफ्ते तक या दूसरे हफ्ते तक तो डेफिनेटली आ ही जाएगा। दस फरवरी तक हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि दस फरवरी तक हमारा जो दो हज़ार का JKBOPEE का कैलेंडर है, दस पंद्रह फरवरी से पहले पहले जो है वो वो हमें JKBOPEE की वेबसाइट पे देखने को मिलेगा। और जब ये कैलेंडर आ जाएगा, मैं आपको तो उस टाइम आपको इसके डिटेल में समझा ही दूंगा, लेकिन पंद्रह फरवरी तक ये कैलेंडर आ जाएगा। और जब ये कैलेंडर आप लोगों का रिलीज़ हो जाएगा तो आप आसानी से आपको एडमिशन की डेट्स भी पता चलेंगी और एप्लीकेशन फॉर्म्स की डेट्स वगैरह भी आप लोगों को देखने को मिलेंगी। वैसे फरवरी के महीने में, फरवरी के पहले हफ्ते में ही यहाँ पे आ जाएगा, क्योंकि एप्लीकेशन फॉर्म रिलीज़ होने से पहले ये काफ़ी टाइम आ जाता है, लगभग एक डेढ़ दो महीने ये रिलीज़ हो जाता है पहले। तो फरवरी दस तक हम एक्सपेक्ट करते हैं कि फरवरी दस तक ये कैलेंडर आ जाएगा। और कैलेंडर आने के बाद आप लोग भी आसानी से समझ सकते हैं कि आपके नर्सिंग के फॉर्म कब आ जाएंगे, इंजीनियरिंग के फॉर्म कब आ जाएंगे, एमएससी के फॉर्म कब आ जाएंगे और फार्मेसी वगैरह के फॉर्म कब आ जाएंगे, डिप्लोमा के फॉर्म कब आ जाएंगे। तो वो सारा का सारा उसी एक कैलेंडर में मेंशन होता है। जब ये कैलेंडर आ जाता है उसके बाद जो डेट्स इसमें दी हुई होती हैं उन्हीं डेट्स के अकॉर्डिंग आगे, फिर मैंने पहले बोला चार पाँच दिन आगे पीछे भी हो जाता है, तो उन्हीं डेट्स के अकॉर्डिंग कभी दो दिन पीछे आगे चला जाता है, तो आपके उसी हिसाब से फिर एप्लीकेशन फॉर्म की नोटिफिकेशन आ जाती है। नोटिफिकेशन आने के बाद फिर आप लोगों के एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पे लग जाते हैं। जब कैलेंडर आ जाएगा तो उसके तुरंत बाद आपकी रजिस्ट्रेशन स्टार्ट नहीं होती है। कैलेंडर आपका फरवरी में आ जाएगा, मार्च के एंड वीक या अप्रैल के पहले हफ्ते तक आप लोगों को जो है वो एडमिशन की नोटिफिकेशन हो जाएगी, रजिस्ट्रेशन की नोटिफिकेशन आ जाएगी। फिर आपको अप्रैल में अपने फॉर्म वगैरह भरने होंगे। मई के एंड वीक तक आपको एडमिट कार्ड्स आ जाएंगे और जून के पहले हफ्ते में आप लोगों का एंट्रेंस होगा। ये मैं एक्सपेक्टेड डेट्स आपको 2024 की बता रहा हूँ। बाकी जब कैलेंडर कुछ दिन में आ जाएगा, मैंने पहले बोला 10 फरवरी से पहले पहले आपका कैलेंडर आ जाएगा। जब कैलेंडर आ जाएगा उसको तो हम आपके साथ डिटेल में डिस्कस कर ही लेंगे, लेकिन फिलहाल मैंने आपको एक टेंटेटिव आइडिया बता दिया कि कब तक आपका आ जाएगा। और अपकमिंग जो नर्सिंग की डेट्स हैं वो भी मैंने आपको एक आइडिया के हिसाब से, अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से बता दिया कि आप मान के चलो कि जून के दूसरे हफ्ते तक आप लोगों का डेफिनेटली एंट्रेंस होगा। दस जून से पहले पहले आप लोगों का एंट्रेंस होगा। अप्रैल में आपके फॉर्म आ जाएंगे, सात आठ अप्रैल से आपकी रजिस्ट्रेशन हो जाएगी स्टार्ट, और उसके साथ साथ अप्रैल के एंड तक लगभग आपको पच्चीस दिन का टाइम दिया जाएगा अपना फॉर्म सबमिट करने के लिए। मई के एंड वीक में आपके एडमिट कार्ड आ जाएंगे और जून दस से पहले पहले आप लोगों का एंट्रेंस जो है वो JKBOPEE कंडक्ट कर लेगी। अब जो डेट्स मैंने यहाँ पे बोली, अब आपका जो है दस जून दस फरवरी तक कैलेंडर आ जाएगा। फिर हम देखते हैं कि कहाँ तक क्या कुछ डेट्स होंगे वो उसी में मेंशन होंगी। बाकी कैलेंडर के बारे में मैंने आपको समझा भी दिया और उसके साथ साथ कुछ टेंटेटिव डेट्स भी मैंने आपको बता दी और उसके साथ साथ कैलेंडर की भी डेट्स मैंने आपको बता दी कब तक आ जाएगा। बाकी आप वेट कर लो, जब कोई भी अपडेट वहां से आ जाएगा आपके एडमिशंस के हवाले से मैं आपके साथ डिटेल में डिस्कस करूंगा। फिलहाल अगर आपका कोई भी डाउट है किसी भी टॉपिक पे, अगर आपको डिटेल में वीडियो चाहिए आप मुझे बता सकते हैं, मैं डिटेल वीडियो डाल के आप लोगों को सारा डाउट जो कुछ भी होगा वो क्लियर करने की पूरी की पूरी कोशिश करूंगा। जहां तक हो सके जो भी आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए होगी आप मुझे पूछ सकते हैं, मैं उस पर डिटेल वीडियो डाल कर मैं आपको कमेंट्स का रिप्लाई ना भी दे पाए लेकिन वीडियो के जरिए मैं आपको उस डाउट को क्लियर कर दूंगा। फिलहाल वीडियो को यहीं पर खत्म करें, कोई डाउट होगा कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं।